नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जोडों के दर्द कंधे कमर हाथ पैर के दर्द के लिए एक ऐसा चमतकारिक नुस्खा या उपाई बताने वाले हैं जिसके प्रियों के साथ ही आपको इसकर जैल्ट समस्या हो गई है और जिसके होने के बहुत सारे कार हैं दोस्तों और आज जोडों का दर्द किसी भी उमर के व्यक्ति को हो जाता है पहले यह हैं साथ साल के उपर के लोगों को होता था लेकिन आज 20 साल के युवा भी इसे जोडों के दर्द के सिकार पाई जाते हैं दोस्त को ये पता ही नहीं होता कि उनको दर्द किस वजह से है क्योंकि ये दर्द होने के बहुत सारे कान होते हैं। किनी के प्लेटलेट कम होते हैं उसके कान भी दर्द होता है यानि इस दर्द के होने के बहुत सारे कान हैं लेकिन ऐसी स्थिति में वे लोग जो दर्द से परिसान होते हैं अक्सर डोक्टर के बाज आते हैं और डोक्टर से दवाईयान लेकर आते हैं और उनको खाते हैं और स टाइम तो आपके दर्द को कम कर दीती है लेकिन धीरे धीरे ये बीमारी बढ़ती बढ़ती ही जाती है और आगे चलकर गठिया जैसे भिंकर बीमारी का रोग ले लेती है या ओर भी बहुत सारे रोग इनके कान पैदा होती है लेकिन दोस्तो मैं तो यही कहूँगा कि आपको पहले अपना टेस्ट कराना चाहिए और उसके बाद ही दवा लेनी चाहिए लेकिन दोस्तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसा चमतकारिक नुस्खा लेकर आए हैं एक ऐसी जानकारी देंगे जिस नुस्खे को आप अपने घर पर बनाएंगे और इस जोडों के दर्द से चाहे आपका जोडों का दर्द कितना भी पुराना हो या किसी भी रूप का हो और किसी भी तरह हैं किसी भी सरीर के जोड में दर्द हो और उसका कान कुछ भी हो, ये सभी में काम करेगा जो नुस्खा है और दोस्तो इस नुस्खे की जो मुखे समगरी हैं वो है दोस्तो पीपली और दोस्तो पीपली के बारे में मैं आपको क्या बताऊं पीपली में कार्बोहार्टेट, वसा, प्रोटीन, एमीनो एसिड, विटामिन, एंटी माइक्रोबाईल और एंटी निफिलमेंटरी तत्व बहुत अधिक पाई जाते हैं और दोस्तों ये पीपली का नुस्खा ना सरफ इस जोडों के दर्द, घुटनों के दर्द, कंधे, कमर, हाथ, इल्डी के दर्द में काम करेगा बलकि इससे आपकी पाचन सकती मचबूत होगी, पेट दर्द का भी इलाज है, अपच, गैस, दस्त, अस्थमा, ठकान, मासपेशियों में कहीं भी दर्द हो दोस्तों इन सभी में ये जो पाउडर है, वो इक राम बान ओस्ती की तरह काम करेगा और दोस्तों सबसे मुखे बात, इसका आपको किसी बात का भै भी नहीं होगा कि आप इसको बाहर से ला रहें, क्योंकि आप इसको अपने घर पर बना सकती हैं इसलिए आपको ये कारंटी रहेगी, कि इसमें किसी भी इतर है कि कोई मिलावट नहीं है तो चले दोस्तों आपको बताते हैं कि ये आपने करना कैसे है दोस्तों आपको पीपल लेनी है, छोटी पीपल और छोटी पीपल लेकर इसको धूप में सुखाना है इसको धूप दिखानी है और उसके बाद इसको पीसकर ग्रैंडर में डालकर इसका पीसकर पाउडर बना लेना है दोस्तो ये है आपकी ओस्ति अब बात आती है इसके सेवन की कि आपको इसका सेवन करना कैसे है तो दोस्तों आपने क्या करना है एक कप दूध लेना है और उस दूध में एक चुटकी इस powder को डाल कर रात को रख देना है उस दूध को ऐसे ही और सुबह आपने खाना खाने के बाद उस दूध का सेवन करना है आप उसको हलका गर्म कर सकते हैं पर अधिक गर्म नहीं करना है आपने जब रात में इसमें एक चुटकी पीपली के चून की भीगोनी है तब ही आप उसको उबाल का ठंडा करके उसके बाद ही ये काम करें और सुबह उसको आप खाना खाने के बाद पी लें खाना खाने के पंदरा मिन्ट के बाद और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपको पहली ही खुराक से इसका असर दिखाई देगा और आपके सरीर में कहीं पर भी दर्द हो वो बिलकुल सही हो जाएगा चाहें जोडों का दर्द हो दोस्तों गठिया तक के दर्द में ये नुस्खा काम करता है तो दोस्तों आप भी आज ही इसको अजमाइए और पहले ही दिन से अपने इस दर्द से छुटकारा पाईए तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वीडियो की नोटिकेशन आत रहे धन्यवाद दोश्तों